Hello students, this is Kalpana Mishra. Students, आपने जो है इस चैप्टर में हमने सारे पार्ट ख़त्म कर लिए, अब हमारा सिर्फ एक लास्ट पार्ट रहता है, ठीक है। तो ये लास्ट पार्ट हमने आज ख़त्म कर देना, आज हमारा ये चैप्टर कंप्लीट। अगर आपने पिछले पार्ट नहीं देखे हो तो प्लीज़ पिछले पार्ट ज़रूर देखना, तभी आपको ये पूरा चैप्टर समझ में आएगा। थोड़ा सा इस चैप्टर में प्रॉब्लम आती है बच्चों को, लेकिन कोई बात नहीं, आप ध्यान से समझोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो हम स्टार्ट करते हैं। वर्टिब्रेट्स। वर्टिब्रेट्स क्या होते हैं? जिनके पीछे जो होती है बैकबोन्स होती है। अब बैकबोन्स देखा ना आपने कि जो पीछे रीढ़ की हड्डी होती है उसको बैकबोन्स बोलते हैं। तो मोस्टली जो कॉर्डेटा में आते हैं वो वर्टिब्रेट्स होते हैं, जिनके पीछे क्या होती है, बैकबोन होती है। वर्टिब्रेट्स क्या होते हैं? ये ज़्यादातर क्या होते हैं, सारे सिमेट्रिकल होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, इनकी बॉडी में सेगमेंट भी पाए जाते हैं, ठीक है। ये सारे किस में आते हैं, कॉर्डेटा में आते हैं, जिनके अंदर जो क्या होते हैं, नोटोकॉर्ड होता है, डोर्सल नर्व कॉर्ड होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, गिल्स भी होते हैं और सिलोमेट भी होते हैं। तो अब हम इसको पढ़ेंगे कि साइक्लोस्टोमेटा, ठीक है, ये साइक्लोस्टोमेटा क्या होता है? Cyclostomata are the jawless vertebrates, मतलब जो हमारे जबड़े होते हैं नीचे के जॉ, ठीक है, इनको बोलते हैं। तो ये इनमें क्या होते हैं, इस तरीके के एनिमल्स में नहीं होते हैं, नहीं पाए जाते हैं। तो जॉलेस वर्टिब्रेट्स होते हैं, इनके जो कैरेक्टर्स होते हैं वो क्या होते हैं, जैसे कि ये देखो यहाँ पर दिया हुआ है, ये है वर्टिब्रेट्स। पेट्रोमाइजोम। पेट्रोमाइजोम क्या होता है, इसके अंदर जॉ नहीं होते, जो हमारे नीचे का जबड़ा होता है ना इस तरीके से, ठीक है, जॉलेस वर्टिब्रेट्स है। They are the characteristic by having an elongated eel like body. इसकी बॉडी क्या होती है, इलोंगेटेड लाइक होती है, और जो इसका माउथ होता है वो क्या होता है, सर्कुलर होता है, स्लिमी स्किन होती है, ठीक है। और स्लिमी स्किन होने की वजह से इसके अंदर क्या होती है, जॉ नहीं होती है, मतलब इसके जबड़े नहीं होते। इसकी बॉडी पे स्केल्स पाए जाते हैं। एक्टोपैरासाइट्स और the borer of the other vertebrates, और भी इस टाइप के वर्टिब्रेट्स पाए जाते हैं। तो यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स हैं, उनसे एग्जांपल्स को लर्न कर लेना, जैसे हैडफिश है, ठीक है, और लैम्प्रे है। तो ये ज़्यादा खास इंपॉर्टेंट नहीं होता है। तो आगे हम बढ़ते हैं। पीसीज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पीसीज, नेक्स्ट है पीसीज। तो पीसीज में हमने क्या देखना है कि दीज, मतलब इसमें आप जितनी भी फिश होती हैं तो वो समझ लो सारे इसमें होती है, पीसीज में आती है, ठीक है। इसको पाइसिस भी बोलते हैं, आप जो मर्जी बोल लो। तो देर आर द फिश, ये मोस्टली क्या होती हैं, फिश होती हैं। आर एक्सक्लूसिव एक्वेटिक एनिमल, ये क्या होती है, एक्वेटिक एनिमल होती हैं, आ, मतलब ये पानी में पाई जाने वाली होती हैं। Their skin is covered with scale और प्लेट्स, इनकी जो स्किन होती है वो स्केल और प्लेट से कवर्ड होती है। They obtain oxygen dissolve in water by using gills, और ये जो है अपनी वाटर के थ्रू गिल्स के, वाटर में से गिल्स के थ्रू ऑक्सीजन लेती है। आपको पता है ना जैसे वाटर का फॉर्मूला क्या होता है, एच टू ओ होता है। तो एच टू ओ में क्या है, ऑक्सीजन है। तो वो जो पानी में घुली हुई ऑक्सीजन है, इनके अंदर गिल्स पाए जाते हैं, वो गिल्स के थ्रू क्या करते हैं, उस ऑक्सीजन को ऑब्जर्व, एब्जॉर्ब करते हैं। Next, the body is the streamline, इनकी बॉडी कैसी होती है, स्ट्रीमलाइंड होती है। And a muscular tail is used for the movement, और मूवमेंट में इनके क्या होती है, मस्कुलर टेल जो है you, help करती है। जो टेल होती है इनकी, इसकी मदद से ये क्या करते हैं, पानी में यहाँ से वहाँ घूम सकते हैं इन अब अपनी टेल की मदद से। नेक्स्ट है, इनका जो ब्लड होता है वो कैसा होता है, कोल्ड ब्लड होता है। इनका हार्ट जो होता है टू चैम्बर होता है, ठीक है। यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट चीज़ें, एक तो ये दो तीन चीज़ें आपको क्या मिलेगी, एक गिल्स से ये सांस लेती है जो कि पानी में डिजोल्व ऑक्सीजन को करती है ऑब्जर्व, एब्जॉर्ब, और जो दूसरा है कि इसका जो हार्ट है वो कितने चैम्बर का बना होता है, ओनली टू चैम्बर। जो ह्यूमन बींग्स होते हैं ना उनका हार्ट जो होता है वो फोर चैम्बर का होता है, लेकिन ये जो फिश होती हैं इनकी, इनके हार्ट जो होते हैं वो क्या होते हैं, टू चैम्बर के होते हैं। और ब्लड इनका कैसा होता है, कोल्ड होता है, ठंडा होता है। You can think of many kinds of fish, आपने देखा है बहुत अलग अलग तरीके की फिश होती है, सभी की बॉडी जो होती है स्ट्रक्चर अलग अलग होता है, कुछ छोटी होती है कुछ बड़ी होती है। जैसे शार्क बड़ी सी मछली है, ठीक है, उसके बॉडी का स्केलेटन भी बहुत बड़ा होगा, ठीक है। इस तरीके से छोटी छोटी भी होती है फिशेस। जैसे यहाँ पे कुछ देखो डायग्राम्स दिए हुए हैं, यहाँ से आप एक दो एग्जाम्पल्स कर लेना जो भी आपको इजी लगे। मैंड्रिन फिश, एंजलर फिश, उसके बाद लियोन फिश, ठीक है। इसमें से आपको जो भी इजी लगे वो दो तीन एग्जाम्पल, जैसे स्कॉलिडोन फिश है, ठीक है, आपको जो इजी लगे इसमें से वो लर्न करो। तो ये पीसीज के हमने कैरेक्टर कर लिए और एग्जाम्पल कर दिए। नेक्स्ट हमारा आता है ये, ये सारे पीसीज के एग्जाम्पल्स हैं। यहाँ पे देखो आप इसमें से जो मर्जी कर लो, यहाँ पे ये भी पीसीज, ये भी पीसीज, जितनी भी फिश है सब क्या होती है, पीसीज में आती है। नेक्स्ट आता है एम्फीबियन। एम्फीबियन नाम से आपको पता होना चाहिए कि एम्फीबियन का मतलब क्या होता है।
ऐसे जीव जंतु जो पानी में भी होते हैं और ज़मीन पर भी रह सकते हैं, वो सारे किसमें आते हैं? एम्फीबियंस में आते हैं, ठीक है। एम्फीबियंस में जो पानी में भी रह सकते हैं और ज़मीन पर भी रह सकते हैं, ये एम्फीबियन नाम से आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो हम इसमें देखते हैं, these animal different from the fish in the lack of scales, in having the mucus gland in the skin and the three chamber heart. अभी हमने फिश में क्या देखा था? टू चैम्बर हार्ट था। एम्फीबियन में कितने चैम्बर हो गए? थ्री चैम्बर हार्ट हो गया, ठीक है। और इनके भी जो है जैसे कि फिश के होती है स्केल्स नहीं होती है, पर इनकी बॉडी पे क्या होती है? स्केल्स होती है। और ये रेस्पिरेशन किससे? गिल्स से भी और लंग्स से भी, दोनों से ले सकते हैं। दे ले एग्स, ये क्या करते हैं? एग देते हैं। Those animal are found both in water and on land. अभी मैंने आपको बताया था ये क्या होते हैं, वाटर में भी पाए जाते हैं और लैंड पे भी पाए जाते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे frog, toad, salamanders are the some example. यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स दिए, आपको जो इजी लगे वो दो तीन एग्जांपल्स आप लर्न कर लो। अगर सारी एग्जांपल्स होती है तो बहुत ही बेस्ट है, बहुत ही अच्छा है, ठीक है। नेक्स्ट हम जाते हैं रेप्टिलिया। रेप्टिलिया मीन्स रेंग रेंग कर चलना, ठीक है। तो जितने भी रेंग रेंग कर चलने वाले जीव जंतु है वो सारे किस में आते हैं? रेप्टिलिया में आते हैं। अब इनके कैरेक्टर और एग्जाम्पल देखते हैं। These animal are cold blooded. ये कैसे होते हैं? कोल्ड ब्लडेड होते हैं। इनके बॉडी पर भी स्केल्स पाए जाते हैं और ये सांस जो है किसके थ्रू लेते हैं? लंग्स के through. While most of them have a three chamber heart. इनके मोस्टली क्या होते हैं? थ्री चैम्बर हार्ट होते हैं। कुछ होते हैं जिनके अंदर फोर चैम्बर होते हैं, जैसे कि क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल के कितना होता है? फोर चैम्बर हार्ट होता है, ठीक है। ये चार, इसके अंदर क्या होता है? फोर चैम्बर हार्ट होते हैं। फोर चैम्बर के थ्रू ये जो है सांस लेता है मोस्ट। लेकिन इसकी क्लास के जो भी मोस्टली हैं वो क्या होते हैं? उनके अंदर थ्री चैम्बर होता है, ठीक है। तो they lay egg with the through covering and do not need to lay their egg in water. ये क्या करते हैं? ये ज़रूरी नहीं कि पानी में ही एग देते हैं, इनको ज़रूरी नहीं होता कि पानी में ही इन्होंने एग देना है, ठीक है। ये बाहर भी दे सकते हैं egg. Need lay their egg in water unlike amphibian. Amphibian की तरह एम्फीबियन क्या होते हैं? वो पानी में हमेशा एग देते हैं, इनको ज़रूरी नहीं होता है कि पानी में एग दें, ठीक है, कहीं भी दे सकते हैं। जैसे कि स्नैक, टर्टल, लिजार्ड, क्रोकोडाइल, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं इसमें आती है। तो आप इसमें से जो आपको इजी लगे एग्जाम्पल्स लर्न कर लो, ठीक है। ये आगे हमारे कौन से? रेप्टाइल। रेप्टाइल में सारे रेंग रेंग कर चलने वाले जीव जंतु। नेक्स्ट है हमारा एवीज। एवीज मीन्स नाम से लर्न कर लो, एवीज मीन्स सारी कौन है? बर्ड्स। जितनी भी बर्ड्स आती हैं वो सारे किसमें आती हैं? एवीज में आती हैं। अब एवीज के बारे में हम पढ़ लेते हैं। एवीज कहती हैं कैसे होती हैं? There are warm blooded. अभी तक हमने पढ़ा सारी कोल्ड ब्लडेड थे। एवीज क्या होते हैं? वार्म ब्लडेड, गर्म मतलब होता है इनका blood. Animal and have a four chamber heart, और ये इनके हार्ट कितने चैम्बर में डिवाइड होते हैं? फोर चैम्बर में। दे ले एग, ये एग देते हैं। There is an outside cover of the feather and two forelimbs are modify for flight. तो इनके क्या होते हैं, सारी बॉडी किससे कवर होती है? पंखों से कवर होती है। और इनके आगे के जो दो हाथ होते हैं वो किसमें कन्वर्ट होते हैं? मतलब पंखों में होते हैं, जिसकी वजह से वो क्या करते हैं, उड़ पाते हैं। दे ब्रीथ थ्रू लंग्स, ये सांस किससे लेते हैं? लंग्स से। All birds fall in this category, जितनी भी बर्ड्स हैं वो सारी इस कैटेगरी में आती हैं। तो यहाँ देखो, यहाँ बर्ड्स की एग्जांपल दी है, आप कोई भी कर लो, जैसे कि वेल स्टॉक, जो मर्जी आपको, ऑस्ट्रिच या जो भी आपको इजी लगे वो कर लो। नेक्स्ट है हमारा बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है मेमेलिया, ठीक है। मेमेलिया मीन्स हम सारे, ठीक है, हम जो एनिमल्स ये सारे किस में आते हैं? मेमेलिया में। मेमेलिया का ब्लड कैसा होता है? Warm blooded. एनिमल का हार्ट कैसा होता है? फोर चैम्बर होता है। और इनके अंदर मेमरी ग्लैंड पाई जाती है। मेमरी ग्लैंड का मतलब क्या होता है? जो कि अपने बेबीज़ को मिल्क प्रोवाइड करते हैं, जिसकी वजह से उनके बेबीज़ जो होते हैं फीड लेते हैं। तो क्या है, they have mammary gland for the production of milk to nourishing their youngs. अपने यंग्स को फीड देने के लिए जो मिल्क का प्रोडक्शन होता है वो किससे होता है? मेमरी ग्लैंड से होता है। Their skin has a hair as well as the sweat and oil gland. और इनकी स्किन में हेयर भी पाए जाते हैं, स्वेट ग्लैंड मीन्स पसीने वाली ग्रंथियां और ऑयल ग्लैंड मीन्स तेल वाली ग्रंथियां भी पाई जाती हैं। Most mammals familiar to us product live a young ones, मतलब जो मोस्टली मैमल होते हैं वो यंग वंस देते हैं, एग नहीं देते। मोस्टली जो मैमल्स होते हैं वो क्या होते हैं? यंग वंस देते हैं। However a few of them, कुछ इसमें से हैं जैसे like the platypus and the echidna, ये क्या होते हैं? ये एग देते हैं। ये भी मैमलिया में आते हैं लेकिन ये क्या करते हैं? एग देते हैं। इसी तरीके से कंगारू जो है वो क्या होता है? Birth to very poorly development young ones, ठीक है। सम एग्जाम्पल यहाँ पर आपको दिए हुए हैं, तो ये एग्जाम्पल्स आप देख लेना, इसमें से जो आपको इजी लगे, मोस्टली तो सारे इजी हैं, तो आप कोई भी एग्जाम्पल्स यहाँ से, ये मेमेलिया के क्या हो गए सारे एग्जाम्पल्स। तो ये हमारा क्लासिफिकेशन जो है chapter diversity of living organism हमारा ख़त्म होता है। इसमें आपने सारे किसने और फाइव किंगडम को डिस्कवर किया था और किसने जो है अब इसके फाइव किंगडम की क्लासिफिकेशन, सारे फाइलम, सभी की एग्जाम्पल्स और सभी के कैरेक्टर्स, ये जरूर आपने करने। इस चैप्टर में बस यही मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि सभी के कैरेक्टर्स और एग्जाम्पल्स आपको पते होने चाहिए और सारी क्लासिफिकेशन जो चार्ट के थ्रू, फ्लो चार्ट के थ्रू मैंने आपको बताया है वो सारा कुछ पता होना चाहिए। स्टूडेंट्स, अगर आपने ये चैप्टर अच्छे से समझ लिया तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन स्टेप बाय स्टेप अगर आप एक लेक्चर देख लोगे आप सोचोगे सारा चैप्टर समझ में आ जाएगा, नहीं, स्टेप बाय स्टेप सारे लेक्चर अगर आप देखोगे तो आपको पूरा चैप्टर समझ में आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ओके स्टूडेंट, I hope आपको समझ में आ गया, तो please like, subscribe and share.